Yes students now we will do F part F part में आपको decimal number भी given है और जो simplification करनी आपने वो तो करनी ही है और decimal number भी आपने साथ साथ solve करना है तो यहाँ पे बटे चैप्टर नंबर जो 7 है उसका work भी है और चैप्टर नंबर 8 का तो work ही है because we have to solve the numerical expression तो चलिए अब हम start करते हैं तो इसको start करने से पहले जो हमारा first step होगा वो क्या होगा हमने सबसे पहले decimal number को fraction में change करना है change each and every decimal number to a fraction तो हमारा जो question है वो बहुत easy हो जाएगा चलिए अब हम start करते हैं इसको हमने fraction में change किया point के बाद एक digit है तो नीचे हमने 0 लगा दी ठीक है 1 के बाद 0 लगा दी और सासाथ बेटे जो division वाले हैं उसको भी हम change करेंगे multiply का sign और इसको क्या कर देंगे reverse reciprocal 1 by 5 multiply का sign 0.4 है तो 4 लगा के denominator में 10 क्योंकि point के बाद एक digit है plus 2 equal to का sign लगाएंगे क्योंकि यह जो हमने question given था तो इसके equally तो हम solve कर रहे हैं ठीक है तो equal to आप जरूर लगाएंगे यहाँ पे लगाएंगे आपको left side में equal to का sign अब हम क्या करेंगे यह देखिए 5 अंजा 5 और 5 फाइवजा 25 numerator denominator जो भी आपके आपस में cancel हो रहे हैं आप उसको cancel कर सकते हैं ठीक है और यह देखिए बटे यह पूरा का पूरा यह पूरा expression जो है multiplication में है तो that means कि यह इसके साथ भी solve हो सकता है अगर मैं इसका यह वाला numerator denominator के साथ cancel करूं तो easily हो जाएगा 5 अंजा 5 और 5 तूजा 10 now 2 1s are 2 and 2 2s are 4 तो यह मैंने 2 के table पे cancel कर दिया 4 को अब यह देखिए बटे 2 by 10 आ रहा है बाकी तो सब cancel हो गए उपर सिरफ 2 ही बचा 1 multiply करोगे 2 में तो 2 ही आएगा और नीचे 10 को आप 1 से multiply करोगे तो 10 ही आएगा तो that means 2 by 10 है अगर हम इसको decimal में दुबारा से change करें तो क्या होगा 0.2 राइट से हमने एक डिजिट से पहले पॉइंट लगाना है क्योंकि सिरफ एक ही 0 है denominator में that means की एक डिजिट से पहले ही पॉइंट लगाएंगे then plus 2 यहां तक clear है now अब यह देखिए बटे यह whole number है इसका 0 इस decimal number में point से left में जो है यह है whole number that is 0 decimal वाला पाट तो यह है right में और यहां पे जो whole number है वो 2 है हमने whole number को whole number से add करना है इस decimal number का whole number है that is 0 और इसका यह whole number है that is 2 0 plus 2 we get 2 okay and then point और फिर यह जो है same as it is हम यहां लगा देंगे decimal वाला पाट ठीक है I hope आपको समझ में आया होगा मैंने किस तरह से बताया है whole number में whole number add करेंगे उसको यहां लिखेंगे then decimal लगाना है और उसके बाद decimal वाला पाट इदर लिख देना है चलिए अब G पाट देखते है यह भी आपका decimal की फॉर्म में गिवन है आपको यह वर्क्षिट 3 के questions है चलिए अब हम क्या करेंगे सबसे पहला step क्या होगा decimal को change करेंगे fraction में multiply का sign 9 by 10 multiply का sign 5 by 10 minus 2 तो मेरे पास यहां पे 3 decimal number थे उसको मैंने change कर लिया और यहां पे अगर हम ध्यान दें यहां तो division का sign था हाना तो that means कि हम क्या करेंगे यहां पे division का sign लगाएंगे यह मैंने गलती से लगा दिया multiply का sign division का sign ही आना है आगे देखिए 36 upon 10 और जब हम division का sign remove करेंगे multiply का लगाएंगे इसका क्या हो जाएगा reciprocal reciprocal हो जाएगा बाकि same as it is हमने लिखना है जो भी आपने अभी तक लिखा है सिरफ मैं इस part को ही change कर रही हूँ बाकि सब सेम रहेगा 10 और 10 यह आपस में cancel हो जाएगे और अगर हम इसको ध्यान से देखें तो यह 3 के table पे और 9 के table पे भी directly cancel हो रहा है 9 वंजा 9 I think यह 9 4 जा cancel हो रहा है 9 4 जा 36 अब यह 5 वंजा 5 and 5 2 जा 10 अब यह देखे बैटे 2 और 4 भी तो cancel हो रहे है 2 के table पे 2 वंजा 2 and 2 2 जा 4 अब यहाँ पे बैटे last में सिरफ 2 ही बचा है इसमें जो हमने जो solve किया है सब कुछ cancel हो गया है only 2 और यह minus 2 है इसको भी हम यहाँ लिख देंगे now 2 minus 2 what we get we get 0 so 0 will be the required answer okay